नमस्कार दोस्तों मैं सुमित करेल और आज बात करेंगे टाइगर 3 के ट्रेलर के बारे में तो ट्रेलर रिव्यू करने के पहले आप से रिक्वेश्ट है कि प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद है तो लाइक करना और शियर करना दोस्तों टैगर 3 का ट्रेलर मुझे काफी अच्छा लगा इसका ट्रेलर जो मैंने एक्सपेक्ट किया था इसका ट्रेलर बिलकुल भी वैसा नहीं है मैंने एक्सपेक्ट किया था कि इसके ट्रेलर में बहुत भव्य भव्य आक्शन होंगे और बहुत ज़ादा माढ धाड होगी लेकिन वाइरेफ नहीं हाँ पे हम सब को सप्रेज कर दिया वाइरेफ ने फोकस किया फिल्म की कहानी पे और फिल्म के इमोशन्स पे जो बाब बेटे की कहानी है टाइगर अपस के बेटे की उस पे वाइरेफ का फोकस था, उस emotional friend पे वाइरेफ ने खेला है इसके ट्रिलर के साथ इम्रान आश्मी कहते हैं वने रज़र आते हैं इसके ट्रिलर में कि टाइगर तुम या तो देश को बचा लो या अपनी फैमली को और यह जो कहानी है, यह जो बाब बेटे की और इसकी फैमली की कहानी है टाइगर देश को चुनेगा किया फैमली को, वो इसके कहानी की नीव है, इसकी कहानी की रीड की हड़ी है और इसी चीज़ पे वायरेफ ने focus किया है इसके trailer पे ना कि out and out action पे action दिखाया गिया है लेकिन मेरे हिसाब से इन्होंने सिर्फ tease किया है और फिल्म में जो action है उसको सिर्फ tease करके छोड़ दिया है जो main high points है, जो main action scenes है Tiger 3 में, वो शायद YRF ने छुपाया है हम सबसे और उसको बहुत ही, खोड़ा सा, बहुत ही कम मात्र में, कम amount में, इसके trailer में audience को tease किया गया है, इसका एक trailer 2 और आ सकता है film की release के पहले, और शायद वो trailer full action से भरपूर हो, तो इसका जो trailer के impact है वो पठान जैसा नहीं है, कि पठान was out and out action trailer, और जो भी पठान के बड़े-बड़े action scenes थे वो 80% उसके trailer में वायरेफ ने tease कर दिया था audience को, और Tiger 3 मुझे लगता है कि वायरेफ ने कुछ भी नहीं किया, और सिर्फ थोड़े बहुत highlights सी हमें इसके trailer में दिखाये है, और जो trump card है, Tiger 3 का वो है इसका villain इम्रान हाश्मी और इसको भी सिर्फ टीस किया गया है, और ये film में बहुत ही एक cruel, एक बहुत ही एक menacing villain आपको नजर आएंगे और उसको सिर्फ टीस किया गया है, जो कि इसके trailer को और impactful बनाता है, सल्मान खान is a mega star, सल्मान खान वायरेफ स्पाई उनिवर्स के जनक है, he is the OG, he is the original gangster of स्पाई उनिवर्स, and हर एक frame में वो च्छा गये, हर एक action scene में वो च्छा गये, उनका जो screen presence है, वो god level है, उनका जो action करने का अंदाज है, वो अलग level का है, he is the undisputed king in this genre, इस genre में action films में इनका हाथ कोई नहीं थाम सकता, कोई नहीं पकार सकता, और Tiger 3 के trailer में सल्मान साब ने ये फिर साबित कर दिया, कैटरिना के actions दिखाएगा है, काफी अच्छे है, खास करकि वो जो towel fight scene है, उसको देखे तो audience को मज़ा आगिया होगा, कि मुझे भी बहुत मज़ा आया, और overall इसका trailer मुझे काफी पसंद आया, अगर थोड़ा और action दिखाते, थोड़ा और tease करते, जो film के highlights है, तो और ज़्यादा मज़ा आता, और impactful होता, शारू खान साब का cameo भी है इसमें, और एक और बड़ा cameo हो सकता है, एक बहुत बड़े star का, वो जब हम film देखेंगे, तो समझ में आएगा, 12 तारी को ये film release हो रही है, तो काफी ज़्यादा impact पड़ता, दिवाले के दिन, Sunday है, तो जो Muslim audience है, वो ज़रू देखने आएगी film को बहुत बड़े तादात पे, और Hindu audience भी आएगी, शाम को जब लक्षमी पुजा चालो होगा, तब इसके shows थोड़े occupancy wise थोड़े कम perform करेंगे, लेकिन फिर भी ये 40-50 क्रोड का opening दिवाली के दिन ले सकती है, और Monday से तबहाई चालो होगी, बस ओफिस पे सुनामी चालो होगी, और 70-80 क्रोड का धंदा ये Monday से कर सकती है, और पूरे हफ़ते चुटी है, तो ये अपने बड़े action में, और पठान में जो शारुक का और सिल्मान का जो sequence था, उस sequence को बीट करना होगा, मनीश शर्मा को, वैरेफ को, क्योंकि आप उससे कम नहीं दिखा सकते, क्योंकि audience की जो उमीदे है, वो बहुत जादा है, सिधार्ट आलन का जो विजन है, उनका जो एक सोचने का तरीका है बड़े परदे के लिए, वो पठान का एक X-Factor था, और शायद वो X-Factor मनीश शर्मा में ना हो, और अगर वैसा ही X-Factor मनीश शर्मा ने भी दिखा दिया, तो ये फिल्म 600 करोड का बिजनस भी हिंदी में कर सकती है, 500 करोड तो मुझे लग रहा है कि तैय है, यह जो 100 करोड का फासला है, वो तैय करेगा direction, वो तैय करेगा मनीश शर्मा की जो talent है, वो तैय करेगा कि मनीश शर्मा कितने अच्छे director है, क्योंकि सिधार्त अनन को match करना इतना असान नहीं होगा, लेकिन Tiger 3 का trailer अच्छा है, मैं रहता हूं इसके trailer को 3.5 stars, and काफी different trailer है यह war से, और आपके Tiger जिन्दा है से, और पठान से, जो कि इस film को थोड़ा अलग बनाता है, emotions is the main factor of Tiger 3, and अगर emotions लोगों को दिल को छूगे, तो यह film box office पे कहां जाके रुकेगी, यह हम कोई सोच भी ने सकते, आपकी क्या रहा है, क्यामें सेक्षिन में जरूब बताएगा, signing off सुमित करे, thank you.